स्वागत है आपका सोदेश में दावा है कि आम आदमी पार्टी के साड़े तीन सो रुपे देने के बाद कुछ मजदूर वर्तमान किसान अंदोलन में शामिल हुए आईए जानते हैं इस खबर के पीछे छुपे सच के बारे में वीडियो में खुद को दिहाडी मजदूर बदाते हुए कुछ लोग कह रहे हैं कि वे साड़े तीन सो रुपे की दिहाडी के वादे पर रैली में शामिल हुए थे पर अब उन्हें ये रुपे देने में आनकानी भी की जा रही है वीडियो में दिख रहे कई लोगों ने आम आदमी पार्टी के नाम के प्रिंट्स वाले टीशिट पहन रखी है इस वीडियो के साथ एक यूजर ने कैप्शन लिखा आम पार्टी की जिहादी मानसिक्ता ग्राउंड रिपोर्ट देखिए और समझिये किसान अंदुलन की सच्चाई क्या है हमने पाया कि वाइरल वीडियो साल 2018 का है जब आम आदमी पार्टी पर मजदूरों को पैसे देकर उन्हें अपनी रैली में शामिल करवाने का आरोप लगा था तब पार्टी ने इस आरोप का खंडन भी किया था फेस्बुक और ट्विटर दोनों जगा बड़ी संक्या में लोग इस वीडियो को शेयर कर रहे हैं वाइरल वीडियो में किसी ने भी मास्क नहीं पैना है जिससे लगता है कि ये वीडियो हाल फिलाल का नहीं है कीवर्ट सर्च की मदद से वाइरल वीडियो को सर्च करने पर हमने पाया कि दिल्ली बीजेपी के नेता कपिल मिश्रा ने ये वीडियो 26 मार्च 2018 को ट्विटर पर शेयर किया था वीडियो शेयर करते गए उन्होंने कैप्शन लिखा था केजरीवाल की हर्याना रैली, रैली खतम, पैसा हजम हमने पाया कि वाइरल वीडियो जिस रैली से जुड़ा है वो मार्च 2018 में हर्याना के हिसार में हुई थी रैली से जुड़े इस विवादित वीडियो के बारे में 26 मार्च 2018 को खबर भी छपी थी आम आद्वी पार्टी ने उस वक्त इस आरोप का घंडन किया था हम इस बात की पुष्टी नहीं कर सकते कि 2018 में आम आद्वी पार्टी पर पैसे देकर रैली में मजदूर गुलाने के आरोप की सच्चाई क्या थी लेकिन ये सबस्ट है कि इस वीडियो का मौजूदा किसान आंदूलन से कोई लेना देना नहीं है इसी तरह की खबरे जल से जल पाने के लिए जुड़े रही है हमारे साथ स्वदेश में